आस्ट्रेलिया के एक होज करताओं का दावा है कि प्रित्वी की चार नहीं पाँच परते हैं और ये पाँचवी परत धातू की ठोस गेन जैसी है उन्होंने इसका पता लगाने के लिए भुकम के जटकों से पैदा होने वाली सिस्मिक तरंगों का इस्तिमाल किया है उन्होंने सिस्मिक तरंगों की रफ्तार के जरिये पाँचवी परत का पता लगाने की बात कई है खोज करताओं ने इसके लिए पिछले एक दशक में आए 200 भुकम के जटकों के डाटा को जमा किया था खोज करताओं के मुताबिक पाँचवी परत धातू की बनी है तो आईए इसके बारे में हम डिटेल में जानते हैं हेलो दोस्तो अर्थ हजुबा में आपका फिर से स्वागत है खोज करता आखिर किस आधार पर दावा कर रहे हैं कि धर्ती की पाँच परते हैं अब तक पाँचवी परत की संभावना जताई जाती रही है लेकिन कभी इसे साबित नहीं किया जा सका है वैज्यानिकों ने अंद्रूनी कोर में मौजूद लोहे की सरचना में अंतर पाया है जिससे धर्ती के केंद्र से 650 किलो मीटर पर एक अलग सीमा के संकेत मिले हैं खोज से उससा ही स्टडी के लीड रिसर्चर जोवान स्टफेंशन ने कहा है कि हो सकता है कि अब स्टेस्ट बुक बदलनी पड़ जाए अभी तक लोगों को प्रित्वी की चार परतों के बारे में पता था ये चार परते क्रस्ट, मैटल, आउटर कोर और इनर कोर है ऑस्ट्रेलियन नैशनल उनियर सिटी के खोजकरताओ ने प्रित्वी की पाश्वी परत खोज निकालने का दावा किया है खोजकरताओ ने इसके लिए प्रित्वी के भुगर्ब से गुजरने वाली सिस्मिक तरंगों की रफ़तार को अधार बनाया है इसके लिए उन्होंने पिछले एक दशक में 6 या उससे जादा की तिर्वता वाले 200 से जादा भुकंपो का डाटा जमा किया खोजकरताओं की रिपोर्ट के मुताबित पाचवी परत धातू की गेंद जैसी है जो भुगर्ब के बिलकुल बीचो बीच है या हम कह सकते हैं कि परित्वी के अंधुरूनी हिस्से में हैं उन्होंने रिसर्च के नतीजे Nature Communication के जन्रल में पब्लिच किये हैं जिसमें उन्होंने बताया है कि प्रित्वी की सरचना और उसके विकास को समझने के लिए प्रित्वी के भुगर्ब के बारे में जानना कितना जरूरी है। ANU के Research School of Earth Science के डॉक्टर थान सोन फाम ने बताया प्रित्वी के भित्री गर्ब में धातू की गेन की मौजुदगी की कल्पना करीब 20 साल पहले ही कर ली गई थी। हमने अब इस कल्पना के सबूत पेश किये हैं। हम आपको बता दे कि ये तरंगे प्रित्वी के एक चोर में पैदा होकर प्रित्वी के 20 से होते हुए दुसरे चोर से निकलती है। लहरे फिर से भुकम की श्रोत की और लौट जाती है। इसके लिए टीम ने अलास्का में पैदा हुए भुकम की तरंगों का आकलन किया अलास्का वापस जाने से पहले सिस्मिक तरंगे दशिन अटलांटिक महासागर से कहीं निकलती थी खोज करताओंने पता लगाया है कि लोहे और निकल की अनिसो ट्रॉपी प्रित्वी के भुगर्ब के जैसी है अब ये अनिसो ट्रॉफी क्या होती है? अनिसो ट्रॉफी का इस्तिमाल प्रित्वी के भुगर्व में सिस्मिक तरंगों की रफ्तार का पता लगाने के लिए किया जाता है ये इस बात पर भी निर्भर करता है कि वो किस दिशा में जा रही है इसी से उन्हें पता चला कि बाउंस करती हुई सिस्मिक तरंगे अलग-अलग एंगल से बार-बार प्रित्वी के बीच के हिस्से में ही आ रही थी इसके बात खोज करताओने अलग-अलग भुकंपों की सिस्मिक तरंगों के ट्रेवल टाइम की जाच की जिससे उन्हें पता चला कि प्रित्वी के भूगर्ब के अंदरूनी हिस्से में क्रिस्टल जैसा कुछ है जो बाहरी परतों से काफी अलग है खोज करताओने इससे अंदाजा लगाया कि प्रित्वी के निर्मान के दोरान कई बड़ी घटनाएं हुई होंगी जिससे कोर के अंदरूनी हिस्से की क्रिस्टल सरचना में इतना महत्दपुन बदलाव हुआ अब हम आपको बता दे कि इस खोज के फाइदे क्या हैं इसके खोज करता फाम और कैलरिश ने कहा कि इस खोज से वैज्ञानिकों को 450 करोड साल में हुए धर्ती के विकास को समझने में काफी मदद मिलेगी उनका मानना है कि इसकी वज़ा से धर्ती पर जीवन को पनपने में काफी मदद मिली थी उन्होंने ये भी बताया कि धर्ती के बाहरी और अंदरूनी गर्भ दोनों मिलकर एक चुम्बकी या छेत्र बनाते हैं जिसकी मदद से प्रित्वी खतरनाक रेडियेशन से बची रहती है उन्होंने कहा कि इस प्रक्रियाओं को समझने और प्रित्वी की गहराई से जाच के लिए उन्हें और ज़्यादा अच्छे उपकरणों की जरुरत होगी रिसर्च में बताये गए निशकर्ष पहली बार भारी मात्रा में तेजी से बढ़ती डिजीटल वेवफार्म डाटा का नतीजा है हम उमीद करते हैं कि प्रित्वी की गहराई में प्रकाश जालने वाली जाच के लिए मौजूदा सिस्मिक रिकॉर्ड काफी मदद करेंगे उन्होंने इसके प्रमान भी दिये हैं उन्होंने बताया कि उनके पास IMIC याने की Innermost Inner Core के बारे में अलग-अलग छेत्रों से ठीक-ठाक सिस्मिक प्रमान है और उनके आगे के प्रयास IMIC, OIC याने की Innermost Inner Core, Outer Inner Core के परिवर्तन की विशेष्टा पर बेस्ड होंगे आईए जानते हैं कि इसका तापमान कितना है अभी तक ज्वाला मुखी और सिस्मिक तरंगों की मदद से धर्ती की अंदरूनी सरशना के बारे में पता लगाया जाता रहा है इससे पता चला है कि अंदर की Core का तापमान 5000 डिग्री से भी जादा है या काफी छोटी है और धर्ती का सिर्फ एक प्रतीशत हिस्सा इसमें आता है इस दिशा में दुनिया भर से डेटा कलेक करके और जादा स्टडी के जरिये या दावा और सटिकता से किया जा सकता है लेकिन स्टडी के जो रिसर्चर्स है वे कहते हैं कि उन्हें अपनी खोश पर पूरा भरोसा है उमीद करते हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कर दीजिए सब्सक्राइब कर दीजिए और अपनी फैमली और फ्रेंड्स के साथ जरू शेयर कीजिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद